हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए Gobi Manchurian की रेसिपी लेके आई हूँ। ये एक बहुत टेस्टी स्नैक बनके तैयार होता है और घर में आप बहुत कम समय में इसको फटाफट बना सकते हैं। ये बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनता है, आप इसे ज़रूर बनाइए। ये देखिए, अंदर से सॉफ्ट होता है और बाहर से कितनी क्रंची हमारी गोभी बनी है। सबसे पहले इसके लिए मैं गोभी को bite size में काट लूँगी। छोटे साइज़ में इसलिए काटा है ताकि ये इसके अंदर सॉसेस और फ्लेवर्स सब बहुत अच्छी तरीके से आ जाते हैं। bite size में इसको काटने के बाद हम गर्म पानी में इसको दो से तीन मिनट के लिए बॉईल करेंगे ताकि ये थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाए और इसके अंदर छोटे कभी कीड़े भी रहते हैं तो वो भी निकल जाते हैं इसको बॉईल करने से। पानी के अंदर मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और इसके अंदर गोभी मैं डाल दूँगी और खुले में ही इसको दो से तीन मिनट बॉईल करूँगी। इसको ढकना नहीं है क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, खाली थोड़ा सा इसको सौते करना है। दो से तीन मिनट के बाद मैं इसको छन्नी में निकाल लूँगी और इसका पूरा मॉइस्चर हम ड्राई कर लेंगे। व्यूवर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like, share और subscribe करिए। इसको हम साइड में रख देंगे। अब मैं एक बाउल ले रही हूँ, उसमें मैंने तीन टेबलस्पून maida लिया है, तीन टेबलस्पून ही cornflour ले रही हूँ मैं और दो टेबलस्पून मैं चावल का आटा लूँगी जो इसके अंदर एक क्रंची फ्लेवर लाता है। इन इसके अंदर मैं आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च मिला रही हूँ, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डाला है, आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ मैं। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी ताकि सब मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें इसका एक थिक इसकी Slurry बनानी है। बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है और इसमें अच्छी तरह से इसको कंबाइन करना है। इसके अंदर लम्ब्स बिल्कुल नहीं रहने चाहिए। एकदम स्मूथ जब ये बन जाए पेस्ट की तरह, तब इसके अंदर हम अपनी सौते की हुई गोभी डाल देंगे।
और गोभी हमारी बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। इसको मैं स्पैचुला से इसके अंदर मिक्स कर दूंगी। हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा डो नहीं लगाना है इसको, नहीं तो वो पकोड़े का टेक्सचर उसमें आ जाएगा। इसके ऊपर मैं तीन छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। आप इसके ऊपर मैदा भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें एकदम पतला लेयर में और एकदम ड्राई गोभी चाहिए। ये देखिए, इस तरह से मैं गोभी को निकाल लूँगी और नीचे जो थोड़ी आपका बैटर बचा हुआ है उसको आप किसी और यूज़ में ले लीजिएगा, वो इसके अंदर नहीं मिक्स करना है। अब मैं एक पैन में ऑयल डाल दूँगी और मीडियम फ्लेम पर मैं उसको गर्म करने के लिए रखूँगी। हमें एकदम गर्म तेल में गोभी को फ्राई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे इसको फ्लेम मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। और जब गोभी में अच्छा कलर आ जाएगा और एक क्रिस्पीनेस आ जाएगा इसके अंदर, तब तक इसको हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि हमने पहले ही गोभी को सौते कर लिया है, लेकिन उसका ऊपर का टेक्सचर जैसे ही आपको क्रिस्पी लगे और कलर अच्छा आ जाए तो आप इसको एक छन्नी में निकाल लीजिए ताकि इसका सारा ऑयल रिलीज़ हो जाए। ये देखिए, हमको गोभी के एक एक पीस दिखाई दे रहे हैं। बहुत मोटा बैटर इसके ऊपर बिल्कुल भी नहीं लगाना है, नहीं तो वो सॉफ्ट हो जाता है गोभी। अब मैं एक पैन में दो चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। छोटी दो चम्मच मैंने ऑयल डाला है और इसके अंदर मैं दो चम्मच देगी मिर्च डाल रही हूँ। ये है हम एक चिली पेस्ट बना रहे हैं। ऑयल के अंदर चिली डाल के गैस को मैं बंद कर दूंगी और इसको साइड में रख दूंगी। अब एक बाउल में मैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ और थोड़ा सा पानी डाल के हम एक स्लरी बना लेंगे पतली पतली, जो हम मंचूरियन के अंदर डालेंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देना है और साइड में रख देंगे। अब एक भारी तले की मैं कढ़ाई ले रही हूँ। इसमें दो छोटा चम्मच मैंने ऑयल डाला है। इस ऑयल के अंदर एक हरी मिर्ची बारीक काट कर डाली है। इसको मैं ऑयल में हल्का सा चला लूँगी। अब इसके अंदर मैं दस कलियाँ बारीक कटी हुई लहसुन की ले रही हूँ, वो इसके अंदर डालेंगे। फ्रेश गार्लिक का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और इसमें गार्लिक थोड़ा ज़्यादा डलता है। जैसे ही गार्लिक और चिली को थोड़ा सा चला लेंगे, इसके अंदर मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के डाल रही हूँ।
ग्रीन चिली और गार्लिक के साथ प्याज को भी हम चला लेंगे और हल्का सा सौते कर लेंगे। अब इसके अंदर मैं एक शिमला मिर्च को बारीक काट कर डाल रही हूँ। इस समय में हमारी गैस की फ्लेम हाई रहेगी। तेज़ आंच पर ही हमें ये प्रोसेस करना है। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ वन फोर्थ चम्मच। तीन चम्मच जो हमने चिली ऑयल बनाया है, ऑयल में देगी मिर्च डाल के जो बनाया था, वो तीन चम्मच मैं इसके अंदर डाल दूँगी। दो चम्मच मैं इसमें लाइट सोया सॉस डाल रही हूँ और चार चम्मच टोमेटो केचप डाल रही हूँ। यही रेशो हमें लेना है, ना इससे ज़्यादा लेना है ना कम लेना है, जितनी क्वांटिटी हमारी गोभी की है। इसके अंदर अब मैं वो जो Slurry बनाई थी वो डाल दूँगी कॉर्नफ्लोर की और अच्छी तरह से इसको कंबाइन कर देंगे। जैसे ही ये सब चीज़ें ड्राई हो जाएंगी तब तक हमें इंतज़ार करना है। इसमें मैं थोड़े से ग्रीन अनियन डाल रही हूँ। ग्रीन अनियन डालने के बाद एक बार चला देंगे और हमारा मसाला बिल्कुल ड्राई हो गया है। हल्का सा वन फोर्थ चम्मच मैं इस समय में नमक डाल रही हूँ और फ्राई की हुई गोभी हम इसके अंदर अब डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको कंबाइन कर देंगे। इस समय में हमारा मसाला बिल्कुल ड्राई होना चाहिए और गैस को बंद कर देंगे। बंद गैस में ही हमें इसे मिक्स करना है ताकि हमारी गोभी क्रिस्पी बनी रहे और इसके ऊपर ग्रीन अनियन मैं थोड़े से और डाल दूँगी। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। आप इसे ज़रूर बनाइए, खाइए और इसका आनंद लीजिए। ये बहुत ही अंदर से सॉफ्ट है और बाहर से एकदम क्रिस्पी बनके तैयार हुई है। मैं इसको आपको टेस्ट करके भी बताती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है और कलर भी इसका बहुत अच्छा आया है। घर की चीज़ों से इसे बनाया है हमने। धन्यवाद।